Hello student, I am Megh Singh, your English teacher. Today I am going to tell you detailed summary of chapter second of Vistas. Okay, तो शुरू करते हैं जो इसकी इसका जो पहला पार्ट है इस वीडियो का हमने जो इस कहानी का हम पहली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले वो देख लें और वीडियो को लास्ट तक देखें। ओके, अगर कोई भी तुम्हारे मन मन में डाउट माइंड में डाउट चल रहा हो तो आप मुझे बताइएगा, आप कमेंट करिएगा। तो शुरू करते हैं इस कहानी का जो सेकंड पार्ट है वो शुरू करते हैं। अब हुआ क्या था, जो ब्रिटिश अधिकारी था उसे छुटकारा पा लिया महाराज ने, मैं उसकी वाइफ को गिफ्ट कर दिए, उसको बहुत सारी डायमंड रिंग गिफ्ट कर दी। अब क्या हुआ, जो हमारे महाराज हैं उन्होंने हंटिंग जारी रखी और लगभग दस साल में उन्होंने सेवेंटी टाइगर्स मार दिए। अब ये हुआ कि जो टाइगर्स थे वहाँ पे जो पॉपुलेशन थी उनकी बहुत ही कम हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई, बिल्कुल गायब सी हो गई प्रतिबंधपुरम में। अब कोई नहीं जानता है कि पता नहीं यार जो टाइगर्स हैं उन्होंने क्या की, क्या ब्रह्मचार अपना अपना लिया या फिर वो फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं, ये सब सोचते हैं। ये नरेटर हमारा एक ह्यूमर टाइप में कहता है कि ये जो टाइगर्स हैं क्या पता उन्होंने, इसका मतलब होता है ब्रह्मचार, ठीक है, और या उन्होंने फैमिली प्लानिंग अपना ली है, ऐसा करके वो एक ह्यूमर वे में कहता है। और या फिर वो क्या कहता है कि या फिर वो जो टाइगर्स हैं वो ब्रिटिश के उसमें घुस गए, ब्रिटिश के हाथ चले गए कि वो चाहते हैं कि वो ब्रिटिश पे ही मरे, <laughs> ऐसा कुछ करके बोलते हैं। अब फिर क्या हुआ एक दिन, अब इसमें ना हंसी आने वाली है, इस जो स्टेंजाज में जो अगले वाले जो पैराग्राफ्स हैं उनमें हंसी आने वाली है, देखना गौर से। हुआ क्या, जो महाराज थे उन्होंने जब सेवेंटी टाइगर्स मार दिए, अब तीस टाइगर कहाँ से लाएँ, टाइगर गायब हो गए थे। तो उन्होंने दीवान को बुलाया, उन्होंने कहा उन्होंने कहा दीवान जी ऐसा बताइए करिए, बुलाया उन्होंने। दीवान जी ने कहा कि हाँ महाराज बोलिए, कैसे बुलाया। तो वो कहते हैं कि भाई दीवान जी ऐसा है, फिर थर्टी टाइगर रह गए, अब देखो मेरी जो गन है वो कितनी आ, मतलब उसने ऐसे गन को लहराया, कहा उसने उन्होंने कहा कि भाई दीवान जी ऐसे रह गए। तो गन को देखकर जो दीवान जी वो चिल्लाने लगे, महाराज मुझे क्यों मार रहे हो, मैं टाइगर नहीं हूँ, <laughs> ऐसे बोलते हैं वो। अब वो महाराज जी कहते हैं कि तुमसे कौन मूर्ख कह रहा है कि तुम टाइगर हो। और वो वो जो दीवान कहता है महाराज मैं गन भी नहीं हूँ, <laughs> ऐसा कहता है। तो महाराज जी कहते हैं भाई ना तो तुम टाइगर हो और ना ही तुम गन हो। दीवान साहब मैंने आपको बुलाया है इसलिए क्योंकि मेरा कुछ और डिफरेंट पर्पज़ है और मैंने डिसाइड किया है कि मैं शादी करूँगा। महाराज ने ये सब कहा दीवान जी से। तो दीवान जी ने <laughs> दीवान जी थोड़ा सा चौंक गए, महाराज मेरी पहले से दो वाइफ हैं, मैं आप शादी नहीं कर सकता। <laughs> ऐसे कहा, हंसी में कहा कि महाराज मेरी दो वाइफ हैं। उसे लगा कि महाराज मुझसे शादी करने कह रहे हैं। तो हंसने लगा दीवान, दीवान घबरा गया। तो उसने ये कहा, महाराज ने महाराज ने कहा कि ऐसे बकवास बात मत करो, कि वो वो कह रहा है कि मैं तुमसे शादी क्यों करूँगा।
आ, वो कहता है कि मुझे टाइगर चाहिए। अब हमारा दीवान वो भी और शौक हो गया। महाराज ऐसे बोलता योर मजेस्टी प्लीज़ सोचिए, तुम्हारी फैमिली ने तुम्हारे जो पूर्वज थे उन्होंने शादी की तलवार से, और आप चाहें तो गन से कर लीजिए। और वो कहता है कि बट टाइगर किंग की काफ़ी एक राज्य के लिए, स्टेट के लिए, हमको टाइगर क्वीन की नीड नहीं है, ऐसे कहा उसने। ओके, तो ये सब humorous way to, uh, to explain these these stanzas, uh, these paragraphs according to the narrator. तो उन्होंने ऐसे कहा हँसी में। तो फिर क्या हुआ, महाराज ने क्या किया, उसे बहुत चिल्ला कर कहा, उससे महाराज को हँसी आ गई बहुत ज़्यादा, बहुत हंसने लगा। वो कहने लगा भाई मैं अपनी शादी की बात कर रहा हूँ, मैं ना तो शादी गन से कर रहा हूँ ना ही मैं टाइगर से कर रहा हूँ, मैं शादी गर्ल से करूँगा और उस गर्ल से करूँगा जिस जंगल में बहुत सारे टाइगर्स हों। उन्होंने ये कहा कि दीवान जी आप जाइए और ये पता करिए कि किस जंगल में कितने टाइगर्स हैं, किसकी, किस राज्य में कितने टाइगर्स हैं, और उनकी कोई आ, कोई ऐसी लेडी, कोई उनकी ऐसी लेडी गर्ल है जो शादी के योग्य हो, ऐसे उसने दीवान से कहा। अब फिर क्या हुआ, दीवान जी को ये ऑर्डर मिला तो उन्होंने एक राइट गर्ल ढूंढ ली इसके लिए, इस पर्पज़ के लिए, और बोल दिया महाराज को आगे, महाराज उस राज्य में वो लड़की है उस महाराज की, ऐसे करके। तो शादी करवा दी गई महाराज की। और महाराज जी जब भी, भी उनका टाइम, उन्हें टाइम मिला तो अपने जाते थे ससुराल और पाँच छः टाइगर मार के आते थे। और ऐसे ही वो जाते आते रहे अपने फादर इन लॉ के हाउस पे, और उन्होंने नाइन्टी नाइन टाइगर्स ऐसे मार दिए और उनकी सारी जो उनकी जो स्किन थी, स्किन थी वो अपने जो रिसेप्शन था उस पर लटका दी अपने में, अपने उसमें राज्य में, अपने महल में। अब महाराज बहुत दुखी हो गए जब उन्हें लगा कि भाई एक टाइगर कहाँ से लेकर आए, अब एक टाइगर बहुत टफ हो गया था मिलना। तो महाराज ने क्या किया, उन्हें एक सपना आया रात को, उन्हें लगा कि जो महाराज ने, महाराज को लगा कि जो उनका जो, जो उनके जो फादर लॉ का जो किंगडम है वहाँ से भी जो टाइगर्स वहाँ से वो भी ख़त्म हो गए हैं और इम्पॉसिबल था कि टाइगर को कहीं भी ढूंढना। फिर क्या किया महाराज ने, वो बहुत ज़्यादा उसमें आ गए, फ्रस्ट्रेट हो गए। महाराज ने ये कहा कि मुझे सिंगल टाइगर नहीं मिल रहा है, ऐसा करके उन्होंने, उन्होंने ये कहा। फिर उन्होंने आगे क्या क्या किया, दीवान जी को फिर बुलाया और उनसे ये कहा कि भाई दीवान जी ऐसा करिए, वो बहुत दुखी हो गए तो उन्होंने कहा कि ऐसा करिए जो, जो यहाँ के जो, पहले तो दीवान जी को नहीं बुलाया, पहले तो होता क्या है कि वो जो महाराज को मालूम हुआ गाँव वालों के थ्रू कि जो पास की जो पहाड़ी है वहाँ से कुछ भेड़ गायब हो रही हैं, ये लगा। तो महाराज को लगा कि शायद कोई टाइगर ये कर रहा होगा, लेकिन इसके लिए फेमस थे कादर मियाँ था और एक वीरा स्वामी था, दोनों फेमस थे शिप चुराने के लिए। शिप्स मतलब शिप्स जानते हो, शिप्स not ship, sheeps भेड़। तो अब क्या हुआ, महाराज ने क्या किया, भविष्यवाणी कर दी सॉरी ये अनाउंसमेंट कर दिया प्रोक्लेम कर दिया कि भाई जो आ, जो फार्मर है गाँव के उनका तीन साल का टैक्स माफ़ कर दिया गया। ऐसा उन्होंने कर दिया। खुश हो गया उन्हें लगा कि टाइगर मिल जाएगा। अब वो हंटिंग के लिए चले गए जंगल में। लेकिन उन्हें टाइगर कहीं नहीं मिला। अब वो जो महाराज थे बहुत ही गुस्से में आ गए बेचारे। उन्होंने दीवान को बुलाया, दीवान को ऑर्डर दिया, दीवान जी जो टैक्स है उसे डबल कर दीजिए, ऐसे कहा उन्होंने। भाई जब उन्होंने गाँव वालों ने खबर दी कि महाराज वहाँ पे भेड़ गायब हो रही तो महाराज जी गए, टैक्स छूट कर दिया पूरे गाँव का तीन साल के लिए। लेकिन जब उन्होंने वो नहीं मिला टाइगर तो गुस्से में आ गए वो। उन्होंने कहा कि दीवान जी जाओ और टैक्स डबल कर दो सबका, ऐसे करके गुस्से में आ गए। और फिर क्या हुआ, अब जब जो महाराज ने ये भी कहा कि यदि मुझे टाइगर नहीं मिला तो तो मान लो कि आपकी जॉब भी खतरे में है, अपना रिजाइन तैयार रखना, ऐसा करके किंग ने कहा। दीवान अपने घर का बेचारा दुखी था, उसे लगा कि मेरी जॉब जाएगी। तो फिर क्या हुआ कि जो जो दीवान है वो क्या था, वो जैसे घर गया तो उसे मालूम हुआ कि मद्रास से कोई सर्कस में पार्क से जिस जैसे आपके जो सर्कस होते तो मद्रास से कोई टाइगर आया था सर्कस में, और जो कि दीवान ने वहाँ से उनको उसको अपने घर में छुपा लिया, क्योंकि जो महाराज थे उनको हंड्रेड में टाइगर चाहिए था। तो जो सर्कस का जो टाइगर था, बूढ़ा सा टाइगर था, उसको महाराज ने अपने जो दीवान था उसने अपने घर में छुपा लिया था। अब फिर क्या हुआ, जैसे जो दीवान था उसने जैसे टाइम मिला उसे मिड नाइट को उसने अपनी कार निकाली और अपनी वाइफ को लिया, उसकी हेल्प से उसने जो टाइगर को अपनी कार में बैठा दिया और उसे जंगल में ले गया जहाँ पे महाराजा हंटिंग कर रहे थे। अब वहाँ पर ले गए। अब जो हमारा जो राजा है, महाराजा किंग है, वो वहाँ पे थे। सो जैसे ही वो वहाँ पे गए गए दीवान जी और उनकी वाइफ, तो जो टाइगर था वो बेचारा अड़ गया। वो टाइगर वहाँ से कार से निकलने के लिए मना सा कर रहा, मतलब निकल निकल ही नहीं रहा था वो। जो दीवान जी थे बेचारे बहुत थक गए, उन्होंने एफर्ट किया, उनकी वाइफ ने एफर्ट किया, और लास्ट में उन्होंने जो वो बीस्ट था, जो ड्रीडफुल एनिमल था, उसको निकाल दिया धक्का मार के बाहर ग्राउंड पर डाल दिया। अब अगले दिन क्या हुआ कि वही सेम टाइगर जो किंग था उसके सामने आ गया और ऐसे खड़ा हो गया <laughs> जैसे मान लो कि उससे रिक्वेस्ट कर रहा हो कि महाराज मेरे लिए क्या आदेश है, ऐसे कह रहा हो। आई I mean mean, जो बूढ़ा टाइगर था वो बहुत ही बूढ़ा था बेचारा, सक्षम नहीं था चलने में भी। तो नेक्स्ट मॉर्निंग को क्या हुआ, जो टाइगर किंग था, I mean जो महाराज थे उनके पास वो पहुँच गया टाइगर, घूमता फिरता बेचारा, और बिल्कुल हम्बली खड़ा हो गया वहाँ पे। उसने कोई भी ना ही रौर किया, ना ही दहाड़ा, ना ही उसने कुछ छलांग लगाई महाराज पे, शांत खड़ा हो गया।
ऐसा लगा कि जो महाराज, जैसे मान लो कि ये महाराज को, महाराज से पूछ रहा हूँ मुझे आदेश दीजिए। फिर क्या हुआ, हमारे जो महाराज थे उन्होंने अपना एम सेट सेट किया, मतलब अपना जो निशाना लगाया और उस पर गोली चला दी और जो टाइगर था वो गिर गया। ध्यान रखना यहाँ से कहानी में एक मोड़ आता है कि टाइगर वो गोल ब्लड से नहीं मरा है, एक्चुअली जो ब्लड था वो मिस कर गया है। ओके, तो इस प्रकार से जो किंग था उसने हंड्रेड में टाइगर मार दिया। उसे लगा, किंग को लगा, लेकिन मरा नहीं है टाइगर अभी, किंग को लगा मैंने मार दिया है। फिर उसने अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर ली, ऐसे कहता है कि मैंने मार गिराया, ऐसे हंसता है वो। और फिर क्या होता है बेटा, उसने एक बोल दिया, उसने ऑर्डर दे दिया कि अपने उनको आदमियों को, भाई इसको टाइगर को पूरे राज के सम्मान साथ में हमारे महल लाया जाए कार में, ऐसे कहा। और जो महाराज थे वो अपनी कार में चले गए। अब क्या हुआ, जैसे महाराजा गए, किंग गए, तो जो हंटर्स थे महाराज के, जो जो उसकी हेल्प करते थे हंटिंग में, वो हेल्प करते थे हाँ, केवल हंटिंग में उसको टाइगर को घेरने में, ऐसा नहीं वो मारते थे। तो वो टाइगर के पास गए उसे लेने के लिए, तो वो चौंक गए। अब जो टाइगर था उसकी आँखें खुली हुई थी और वो बहुत चक-, मतलब वो अभी भी जिंदा था। अब उन आदमी को मालूम हो गया टाइ उनको, उनको जो हंटर थे कि जो टाइगर मरा नहीं है, ब्लड था वो मिस कर गया। अब उनको यही मालूम था यदि मैं हम ये बातें महाराज को बताएँ तो महाराज गुस्सा होंगे और नौकरी जाएगी, ये डर था उन्हें। <laughs> तो उन्होंने क्या किया, एक एक हंटर ने क्या किया, थोड़ा सा हटके उसने एम मतलब टारगेट सेट किया, उस टाइगर को दोबारा में मार दिया। समझ में आया क्लियर? महाराज ने केवल 99 टाइगर्स मारे, मारे थे, हंड्रेड में टाइगर हंटर ने मारा था, वो शिकारी ने मारा था, महाराज से नहीं मारा था वो, क्योंकि ब्लड मिस कर गया था। अब बच्चे होता क्या है कि भाई जैसी जो किंग ने ऑर्डर दिया तो किंग जो टाइगर था उसको लाया गया और, और एक मोनुमेंट बना उसके लिए क्या है उसे लाया गया वहाँ पे, उसमें महल, महल में, उसमें महल में उस पर एक टॉम बनवा दिया गया। टॉम जानते हो, स्मारक होते हैं, वो बनवा दिया गया, दफना कर उसे एज ए मेमोरी की भाई किंग ने ये सोमा टाइगर मारा था, जैसे कहते हैं ना, जैसे बनवा दिया। अब क्या हुआ, कुछ दिन गुजर गए। <clears throat> फिर क्या हुआ, महाराजा, महाराजा थे जो, उनके बेटे का थर्ड बर्थडे आ गया। समझ में आया? हमारे नरेटर बोलते हैं कि भाई महाराज को लगा तो मैंने सौ मार दिए टाइगर, लेकिन नहीं था ऐसा। अब बर्थडे आ गया, महाराज तो खुश है कि मैंने सौ मार दिए टाइगर। अब होता ये है कि महाराजा चाहते हैं कि मैं अपने बच्चे को कोई गिफ्ट दूं। भाई उन्होंने बहुत सारी ईयर्स ऐसे निकाल दिए टाइगर मारने में, उनके पास टाइम नहीं था अपने बच्चे के साथ में स्पेयर करने का, स्पेंड करने का। तो उन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम अपने बच्चे को कोई गिफ्ट देंगे। तो वो शहर में गए और गिफ्ट के लिए तो वो बहुत सारे शॉप्स पे गए तिरुवनंतपुरम में, उन्हें कहीं भी कुछ ऐसा नहीं, नहीं मिला अच्छा सा। लास्ट में वो एक वुड की शॉप पे गए, गए और उन्हें वहाँ पे एक टाइगर मिल गया। किसका? लकड़ी का।
तो जैसे ही जो किंग थे वो वुडन टाइगर का कॉस्ट पूछा तो लगभग उसका कॉस्ट ना इनफैक्ट कितना था, दो आना का था, दो आना। लेकिन जो कि शॉपकीपर था उसने भांप लिया, यदि मैं इसको ऐसे बोलूँगा कि किंग को भाई इसका प्राइस इतना है, तो वहाँ पे शाही कुछ रूल्स होते हैं, पहले होते थे शाही रूल्स कि महाराजा होते तो इतना सस्ता सामान नहीं खरीदेंगे, चाहे सामान पाँच रुपये का उसे पाँच सौ में खरीदेंगे वो, ये रूल्स होते थे पहले, अब कुछ नहीं है। तो ऐसे लगा कि उसको शॉपकीपर को यदि मैं महाराज से कहूँगा कि इसकी इसका इसका प्राइस दो तीन आना है तो वो गुस्सा करेंगे और मुझे शायद दंड भी दे दें, पनिशमेंट भी दे दें, ऐसा रूल्स है ना वहाँ पे। तो उसने भी फ़ायदा उठाया, उसने कहा महाराज ये जो टाइगर का ये जो ये जो ना आप खिलौना देख रहे हैं आप, ये एक क्राफ्ट्समैन का एक फाइन फाइन आर्ट का एग्जाम्पल है, ये काफ़ी फाइन है और इसका जो प्राइस है महाराज वो तीन सौ रुपये है, ऐसे उसने कहा शॉपकीपर ने। महाराज महाराज खुश हो गए, कोई बात नहीं भाई ले तीन सौ रुपये ले अपने, ऐसे तीन सौ रुपये दिए महाराज ने उस वुडन टाइगर के लिए, और उसको टाइगर को अब लेके अपने घर आ गए और बच्चे को उस, उस, उन्होंने वो ऑफर कर दिया। तो हुआ क्या, अगले दिन क्या हुआ, दूसरे दिन जो किंग था, आई मीन जो फादर था, उस फादर क्या किंग था ही, और उसका बेटा दोनों खेल रहे थे उस वुडन टाइगर से। फिर क्या हुआ, उसकी जो एक जो वो टाइगर था किसी अनस्किल्ड कारपेंटर ने तैयार किया था। जैसे मान लो कि कोई, जैसे मान लो कोई टीचर है जो नया नया बेचारा है, या फिर कोई भी मान लो जो नया है किसी काम में, वो उसे कहते हैं अनस्किल्ड, और जो परपेचुअली जो काम करता आ रहा है उसे कहते हैं स्किल्ड। तो ऐसे करके कोई नया लड़का था, उसने वो टाइगर बनाया था वुडन का, तो उसमें कुछ आ, रह गया था, कुछ खुरदा खुरदा सा रह गया था, कुछ पिंस निकल रही थी, ऐसे करके हो गया था। तो उसका जो सरफेस था वो काफ़ी रफ था और टेनिस लीवर्स जानते हो जो कांटे टाइप के होते हैं, ऐसे निकल रहे थे उसमें से, और उनमें से क्या हुआ, एक महाराजा के हाथ में चुभ गया। <coughs> ओके, तो जो वुडन टाइगर से जो उसकी लकड़ी थी उससे उसमें से महाराज के हाथ में कुछ चुभ गया। महाराज ने उसको निकाल दिया अपने हाथ से और साथ में खेलता रहा। प्रिंस महाराज खेलते दोनों। अब क्या हुआ, अगले दिन जो महाराज थे उनका जो इन्फेक्शन था पूरे हाथ में फैल गया फैल गया और पूरा बहुत सारे जो पूरे हैंड में वाउंड हो गया, घाव हो गया चार दिन में। अब ये हुआ कि जो पूरी आर्म थी उसमें घाव फैल गया। दीवान जी थे या और सबने इन्फॉर्म किया मद्रास में, और वहाँ से फेमस सर्जन थे उनको बुलाया गया।
जब वो सर्जन आ गए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया भाई अब तो इसका ऑपरेशन होगा तभी जाके कुछ होगा। और ऑपरेशन होने लगा इस, और ऑपरेशन की जगह फिर, और ऑपरेशन ने अपना प्लेस भी ले लिया। अब हुआ ये, जो सर्जन थे वो तीनों ने अच्छे से परफॉर्म किया, अपना काम किया, ऑपरेशन किया, और वो वापस लौट के आए, थिएटर से बाहर निकल के आए। उन्होंने अनाउंस किया कि भाई ऑपरेशन तो ऑपरेशन इज़ सक्सेसफुल, मतलब ऑपरेशन तो सफल हो गया, लेकिन जो महाराजा आए वो मर गए हैं। इस प्रकार से जो हंड्रेडवा टाइगर है उसने अपना रिवेंज लिया महाराज से, और यहाँ पे कहानी का अंत होता है। बेटा उम्मीद करता हूँ कहानी काफ़ी इजी थी और समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट मन में रह गया हो तो आप मुझे बताइएगा, ओके। तो जो भी आपका डाउट चल रहा होगा मन में, बहुत अच्छी कहानी है और इजी भी है, थोड़ी लेंथी है लेकिन बहुत ईजी है, ओके। Thank you.